सबसे प्राने चल रहा है। इतने सारे गड़रों में ग्राउटिंग कंपलीट हो चुकी है। वे गाइस कैसे हैं आप लोग सभी लोग बढ़ियाई होंगे दोस्तों मेरा नहीं रागा स्वागत करता हूं आपका हमारे इस यूटूब चैनल पर तो भाई फाइनली पहुंचे अपन पाडर वाले बाइपास पर और आज यहां का ट्राफिक भी ओपन करना अपने को फटा अपडेट दूँगा आज फटा गड़ा लॉंचिंग वाँचिंग साथ चल रही है तो बने रही इस वीडियों चलो भी शुरू करते हैं आज का नया ब्लॉक तो गाइस यहां पर आप देख रहे ना यहां पर आपन ने रास्ता बंद किया था ना जो यह बोर्ट पगर ल जो पीछे भी थोड़ी मिट्टी डेली हुई थी तो आप देख रहे ना बैको लोड़र चल रहा है अपना वाप है तो इसको भी सारी मिट्टी को रिमूव करते हो पाजी लगे हुए यह रस्ता तला साफ कर देंगे जिसके बाद ट्राफिक चल भी हो जाएगा एक दो दि से भाई यहाँ पर पल्लूपाजी कितनी महनत करते हुए भाई धूप में अभी यह जो तीन बजे वाली दूप होती है सबसे गंदी दूप है यह होती है भैंगर दूप है अभी चार-पांच दिन पहले कैसी बारिश होई थी तो कितना अच्छा मौसम था खंड़ा अभी सब्सक्राइब दूप है भाई लोग फैको लोडर तो से तीन दिन से भाई बहुत ज्यादा घर लेट जलता ना घर लेट ही पहुंच रहा है वीडियो भी लेट डालके फिर भाई यतने थकावट होज़ाद आप लोगों कहें ना कर कमेंटों के रीपलाई भी नहीं कर पा हलका फुलका जो रह गया है वह सो दूल उड़ रही है और बागी थोड़ा हलका ट्राफिक भी चालूगा है अभी थोड़े-कौत उदर की सेड में भी ट्रैफिक रोक लेते हैं थोड़ा सा मिट्टी-बिट्टी डालके डाइवर्शन के थोड़े बोर्ड लगा देते हैं और स्रीगणे से फिर कोई दिक्कत नहीं तो बहुरा पाल्डर बासियों के लिए आज से एक रात की सोधा ही रहेगी कि यह ट्रैफिक से थोड़ा सा जो निजात मिलेगा गाड़ियां थटा पट निकल जाएंगी और यह हैं दोस्तों हमारे बास्ता वाई चले गए यहां पर आप देखने ने अपना ट्रैफिक थोड़ा मूव हो गया है पाड़र वाले बाई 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 निकल लगी एक साइट से अभी प्रोपर नहीं निकल रहा है उसको भी जाके जाके बनाते हैं और यहां पर तोड़ा सा यह काम चालू किया है इसके अप्रोच बाद में बने ना यहाली पुली आगे इसके अप्रोच बनने के बाद अभी यहां का जो अप्रोच मेला देते क्योंकि इसमें डामर नहीं हुआ तो यहां पर पेवर आ पीछे से शिफ्ट कर ली तो वैस यहां पर देखना है शोल्डर बोल्डर बनके एकदम रेडी हो गय तो फेर अपन दूसरे के साइड भी मिट्टी डाल के डाइवर्शन का बोड लगा के उसको भी बंद करते हैं थोड़ा एक दिन में थोड़ा सा मगजवार यादा रहती है अभी यहां का भी शोल्डर बोल्डर बना कि तम रेडी कर देए स्लोग भी बना दिया भाई होटल स्पीड अभी बढ़ गई है अभी गाड़िया देखना कल या परसों में आपको कभी वीडियो बनाऊंगा ना तो असी के प्लस जाएंगी तो यह हजार लाइट बहुत इंपोर्टेंटर रात के लिए तो यह जो गाड़िया अभी आरी ना यह रात के लिए है रात में जि कि अब होगे चंगा काँ जहारे तर पिचका तिया कि सीधा कर दे कल सुछ फिर को सही कराएंगा भी ऐसी लगाए इंच को भी अच्छ हो कि यह बैंड नी होगा तो ऑसमें डामर में ठाच होगा तो बैंड नी होगा या एक्षबेटर से एक्षबियों से करोंके इतो पंग जादेंगे तो स्वीदा हो जाएगा है तामर में भी ताजा है ना हाई ऑफ बाद जाजा नहीं तो कचुमर बना दिया तुमने उसका क्या से क्या बना दिया यह बोड़ का अब लुपाजी ने उल्टे काम कर दिये देख एग है कि अब लगा तो इसना ही सुवेद दूसरा लगादें कि कोशिश ओर हो रही वाई देखो अभी अभी पल्लू बाजी देखो किते प्यार से लगा रहा देखो अभी तो तोड़ जिया था ना भी देखो पिड़ते काम खराब हो जाता भी यह चीज बहुत इंपोर्टेंट है आँ वाली प्लेट लगी रहती उससे इसकी बैटरी चार्ज ओती रहती और आत में बिल Müdlot来 हो ग्या है और यह वाला रासता भी बंद करते हैं तो यसने में कं़्शीन क्रिएट ना हो अदिगारी इehड़ी अधर जा जाई तो यह वालीं Düvette है बचने के लिए इसको भी बंद करते हैं, तो भाइं, यहां पर आप देख रहा है यह रास्ता ब्लॉक किया है, यहां पर ब्लॉक करने के लिए डाइवर्शन के बोड लगा जाते हैं, वह वाला बोड तो अपन ने पहले ही लगा था कर रहा है तो दोस्तों थोड़ा सा आपको शेयर करा के दिखाता हूं अपने पाडर वाले वाई-पास की ट्रैफिक अपना ओपन हो गया गाड़िया अभी प्रॉपर इसी की उपर से चल रही है आज यहां पर लोकल मार्केट भी है तो इसे जाम से विल्गल प्रॉपर निज जाएंगे दो एक दिन में माल पहुंचने वाला है और यहां आगे थोड़ा बहुत काम चल रहा बागी अपना काम लगपक रेडी हो गया है यह भी इसके आरेचे साट यह लेचेस वाली साइड है ना जो इसको इसको कम्प्लीट करके तो इसका दोना साइड में ट्राफिक यहां पर आप देख रहे ना यह वाला इसका आरेचेस वाला पोर्शन पर ट्राफिक मूव है इस टाइम पर चोटा मोटा चोटर पूटर काम चल रहा है और लेचेस वाले पोर्शन पर यह लेयर हो जाएगा अज कंप्लीट तो मेरे साथ से कल इस पर भी ट्रैफिक आपका ओपन हो जाएगा यहां पर आप देख रहा ना यह पीछे से पूरा कंप्लीट है कि पीछ वाला टुकड़ा रहे गया था ना तो पहले हमने कोशिश करी आरेचेस वाले को कंप्लीट करने की जैसा मैंने बताया था आपको पहले भी तो आरेचेस वाले पर ट्रैफिक मूव अब यहां पर जो स्पीड है ना वह बहुत ज़्यादा बढ़ा कि मैं नोटिस कर रहा हूं वही सबसे प्याले स्पीड गाडियों की स्पीड अगसी से कम नहीं जारी वाई को युद रास्ता चोड़ा मिल रहा है खुला मिल रहा तो गाडिया थो कैसी सना सन चली आरी तो भाई अभी स्पीड कल हम और बढ़ा देंगे इनकी वह कैसे बढ़ेगी क्योंकि यह यह वाला पोर्शन है ना इसका यह वाला पर हम कल ट्रैफिक मूब कर देंगे थोड़ा सा ही है जाला बढ़ा टुकन मीटर और अभी शाम को खतम करके इसके उपर से भाई ट्रैफिक अ जारी गाड़िया अभी वन वे में यह वालत है जब दोनों फॉर लेंट चालु हो जाएं तब क्या अलत होगी देखना आप गाड़ियों का दुनों से काफी लोगों की डिमार्ड दिवाई यह चालु करो चालु करो तो हो तो गया भाई चालु पर एक चीज का थोड़ा स अपका वो है जो मार्केट है लोकल हो पूरी खतम हो जादी क्योंकि जो छोटी-छोटे दुकान रहते हैं जैसे कि जिसके होटल है छोटे-छोटे छोटी-छोटी-छोटी दुकान हैं लोकल मार्केट में काफी रहती है उनके धंदे चोपट बिलकुल हो जाते हैं और अभी देरे देरे यहां पर रोनक बढ़ना चालू हो जाएगी बाग इसका फाइदा यह मिलेगा दोस्तों कि अभी यह गाड़ियां फर्राटे भर रही है आपके सामने जो टाइमिंग भाई भाई बोरा को पार करने में लगबग 20-25 मिनिट लगते थे जिदिन लोकल बजार रहे था उस दिन तो बहुत जाधा टाइम लगता था पर अभी केवल 5-10 मिनिट भाई निकल जाता है यहां पर तोड़ी से बोरी लगा देते को गाड़ी इस साइट से भी आ रही है तो बंद कर देते क्योंकि इदर अपना काम चालू है अभी बैसे वन वे चालू है पर रोड पूरा खुला है ना कहीं से भी आगे से घुसी आते हैं डाइवर्शन लेकर तो सीधे चले आते हैं इसको बीच पीच में से थोड़ा सा बंद कर दिया बोरियां लगा के अभी पर्मेंट नहीं करा इसको टेंपरेरी किया है तो जो जो बो कल से स्पीड और बढ़ा देंगे बन यह जो थोड़ा सा टुकडा रह गया इसका कंप्लेट करके कल से और भी बढ़ा देंगे दोनों लेन चालू करो इस लोकेशन पर यह चोटा सा पैश अपना रह गया था तो ट्रेफिक तो आपके सामने मूव और यह तो बाजी वाले क तो ज्यादा टाइम नहीं लेंगे इसको भी तो दोस्तों फाइनली पहुंचे अपने माचना नदी के ब्रिज पर यह आप देख रहे ना और यहां पर गड़रों की बात की जाए तो गड़र लॉंच हो चुके अपने पहले अपने आठ हो चुके तो दिन लास्ट टाइम अभी यह वाला इस्पान और कंप्रीड हो गया मतलब की बारा गड़र अपने लॉंच हो चुके हैं और इसके बाद अभी यह दो स्पान और बच्चे हुए ना जो यह फॉर्थ इस्पान और फिफ्थ इस्पान तो अभी इनकी तैयारी में है दूसा कि देख रहे नहां प पहले लॉंचिंग करें गए उसके बाद यहां पर करेंगे तोब इसके अब यह वाली मशिन में थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो थोड़ा सा आभी सूब चालू करेंगे और यह आपके देख रहे नहीं आपने बारा के बारा गड़र हो चुके लॉंच और इसम सेंटर वाले जो क्रॉस गड़र टाइप के रहते हैं इनको अभी भाई बनाने का काम चालू किया है देखो एक तरफ तो भाई हो भी गए कॉंक्रेटिंग और दूसरी साइड में अभी जैसे यह वाले आज सुबह दो गड़र लॉंच हुए थे और बागी कल के हैं तो अभी इन में काम अभी चल रहा है मैक्सिमम तो देखो भाई ब्रिज कितना लगने लग यहां से तो भाई अभी कल एक वीडियो आपको लॉंचिंग का भी दिखाये जाएगा अभी प्रॉपर लॉंचिंग का एक वीडियो बनाने वाले थे अपन तो कोशिश करेंगे इसको कल ही सब्सक्राइब कराने तो अभी यार थोड़ा माहौल थोड़ा गरम चल रहा मेरे साब से और यह आगे भी देखना अभी इदर की साइड के सारी गडर उड़गा है कि वह एक गडर बचा है पर वह एंड वाला है तो इसलिए वह वाला गडर अभी नहीं उठाए जाएगा यह जो क्रॉस गडर है इनको अभी बनाने का काम चलू हो गया और यह अपना ट्रेलर हो गया और यह देखो इदर की साइड में तो भाई इसका कास्टिंग भी कर चुके है यह अब देखना लगी हुई है इसकी कास्टिंग भी हो चुकी है और पीछे से वह आप तेक रहा ह जो एंड गडर हो भी बनाएंगे एंड गडर जब कम्प्रीट हो जाएगा आपका स्लैब ड़ दाएगी उसके बाद जो आपकी वह जो लास्ट में आप सरीय खड़े हुए देख रहा ना उसको डर्ट बॉल बोलते उसको भी कम्प्लीट करेंगे तो यह खड़ी है अपनी बड़ी वाली लोकेशन पर क्योंकि यहीं से अभी गडर उठाने अपने को यह वाले नंबर अभी इनका लगेगा क्योंकि यह वाले गडर है यह वह लास्ट वाले वह एक गडर छूट गया है वह सेंटर वाला गडर है जो अपना फोर्थ नंबर के स्पान लगेगा तो अ आप देख रहा है इतने सारे गडरों में ग्राउटिंग कंप्लीट हो चुकी है ग्राउट करके इनका क्यूरिंग पिरेट का होके हम रेडी हो गया तो अभी इनको उठाने का तैयारी में है और स्ट्रेसिंग का तो हो गया एक दिन ग्राउटिंग का वीडियो बनाया तो दोस्तों होप आज का ब्लोग आपको पसंद आया होगा और ब्लोग आज का यहीं पे अंड कर रहा है मिलते एक लिए नई वीडियो में धन्यवाद